नमस्कार, मैं राजा भारत की आत्मा हूँ, मुझसे ही आपके देश का नाम बड़ा भारत मैंने इतिहास की बहुत सारी घटनाएं अपने अंतहकरण में समाई रखी हैं ये आपको अपने गौरफशाली इतिहास और तुम्हारे शूरवीरों के साहसिक कारियों से अवगत कराएंगी आज मैं आपको कहानी सुनाता हूँ एक अनोखे वीर पुत्र की जिसका नाम था छट्रपती शिवाजी महराज सन सूला सो सत्ताई सी स्वी पूरे भारत पर मुगल सामराज का अधिपत्य था उत्तर में शाह जहां तो बीजापुर में सुल्तान महमद आदलशाह और गूलकुंडा में सुल्तान अबदुल्ला कुतबशाह डेकन के सुल्तान सेना के लिए हमेशा मुस्लिम्स अफसरों को ही प्रात्मिक्ता देते थे बंदरगाहों पर पुर्तगालियों का कबजा था और थल मार्ग पर मुगलों का अधिकार इसलिए उत्तरी अफरीका और मध्य एशिया से मुसल्मान अधिकारियों को लापाना मुम्किन नहीं था और टेकन के सुल्तानों को हिंदू अधिकारी नियुक्त करने पड़ते थे आदिल शाह की सेना में एक मराठा सेना ध्यक्ष था शाहाजी भोसले शाहाजी सेना में उच्चपद पर आसीन था सन 1630 में महराष्ट में जुन्र के समीप शिवनेरी के किले में उनके और जीजाबाई के यहां एक पुत्र का जन्म हुआ स्थानिय देवी शिवाई के नाम पर पुत्र का नाम करन हुआ जो आगे चल कर छत्रपती शिवाजी महराज के नाम से विश्वफिक ख्यात हुए शिवाजी के पिता काफी समय घर से दूर रहे थे इसलिए बच्पन में उनकी देखरेख माता जीजा बाई और गुरू दादो जी कोंटेवने की दादो जी ने उन्हें युद्ध कौशल और नीत शास्त्र सिखाया तो जीजा माता ने हिंदु धार में कथाएं जब दादो जी का सन 1647 में निधन हुआ तब उनका ये मानना था कि शिवाजी अपने पिता की ही तरह आदल शाह की सेना में उच्चपद पर आसीन होंगे लिकिन विधी को कुछ और ही मन्जूर था सन 1646 के समय भारत में किसी हिंदु शासक का अपना स्वतंत्र राज स्थापित कर पाने के लिए इन तीन परिस्थितियों का पूरा होना जरूरी था एक कि वो शक्तिशाली सामराज्यों के केंदर से दूर हो जमीन खेती के लिए अनुपियोगी हो और जंगलों से घिरा हुआ हो ताकि छापा मार युद्ध या गुरिला वारफेर करा जा सके ये परिस्थितियां 1646 में शिवाजी के लिए अनुकूल बनी जब उन्होंने स्थानियक के सानों मावली के समर्थन से अपनी सेना का निर्माण किया शिवाजी को भली भाती याद था कि किसी भी सामराज्य को स्थापित करने के लिए किलों की क्या महत्व है इसलिए सिर्फ 15 साल की उम्र में ही उन्होंने आदल शाही अधिकारियों को रिश्वत दे कर तोरना चकन एवं कोंडना किलों को अपने अधिकार में कर लिया इसके बाद उन्होंने आबाजी सोंदेव की मदद से थाना, कल्यान और भिवंडी के किलों को मुल्ला एहमत से चीन कर अपने अधिकार में कर लिया इन घटनाओं से आदल शाही सामराज में हडकंप मच गया शिवाजी को रोकने के लिए उनके पिता को गिरफतार कर लिया गया इसलिए शिवाजी ने अगले साथ बरस तक आदल शाह पर सीधा आक्रमण नहीं किया शिवाजी ने ये समय अपनी सेना को बढ़ाने और प्रभावशाली देश मुखों को अपनी ओर करने में लगाया धीरे धीरे उन्होंने एक विशाल सेना खड़ी कर ली जिसके घुड सवार नीताजी पलकर ने संभा लखी थी और पैदल सेना ये शाजी कंक ने अब तक शिवाजी के पास 40 किले भी आ चुके थे शिवाजी के बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए संद 1669 में बीजापुर की बड़ी साहिबा ने अफजल खान को 10 हजार सिपाहियों के साथ शिवाजी पर आक्रमण करने का हुकम दिया अफजल खान अपनी कुरूरता और ताकत के लिए जाना जाता था उसने शिवाजी को खुले युद्ध करने के लिए उकसाने की लक्ष से बहुत सारे मंदिरों को तोड़ डाला और कई बेगुनाह नागरिकों का कतल कर डाला लेकिन शिवाजी ने चतुराई और रण कौशल का परिचय देते हुए छापा मार पधती से युद्ध चालू रखा इस समय वो प्रताबगड किले में रहे जो की चारों तरफ से घने जंगलों से घिरा हुआ था अंत में अफजल खान ने शिवाजी को धोके से मारने की साज़ेश रची उसने शिवाजी को मिलने का नियोता भीजा जब वो मिले अफजल खान ने अपनी मजबूत पकड़ में शिवाजी को दबा कर मार डालने का प्रयास किया शिवा जी पहले से तयार थे अपने छुपा कर रखे हुए बाग नाका से उन्होंने अफजल खान का पेट ही चीर डाला जो कि उनसे दो गुना विशाल काय था इसके बाद प्रताप गड़ की लड़ाई में शिवा जी ने अफजल खान की सेना को करारी माद दी शक्तिशाली अफजल खान की हार से बीजापुर का सुल्तान स्तब्ध रह गया अब की बार रुस्तन जमान को भेजा गया 28 दिसंबर 1669 को शिवा जी ने रुस्तन जमान की सेना पर सामने से हामला बोल दिया साथी उनकी सेना की दो और टुकडियों ने दोनों दिशाओं से रुस्तन की पॉज पर आकमर कर दिया रुस्तन जमान शर्मिंदा जनक स्थिती में लड़ाई के मैदान से अपनी जान बचा कर भाग गया सन 1660 में आदल शाह ने अपने सिना पती सिद्धी जोहर को शिवाजी पर हमला करने के लिए भेजा शिवाजी पनहला किले में थे और सिद्धी जोहर की सिना ने किले को चारों और से घिर लिया शिवाजी ने सिद्धी जोहर को मिलने का न्योता दिया और जब वो मिले आदिल शाह को संदेश भिजवा दिया कि सिद्धी जोहर उनसे गद्दारी कर रहा है इससे आदिल शाह और सिद्धी जोहर के बीच लड़ाई छड़ गई जिसका फायदा उठा कर शिवाजी एक रात अपने 5000 सेपाहियों के साथ 15 के लिए से बाहर निकलाए बाजी प्रभू देश पांडे ने न सिर्फ सेपाहियों के साथ दुश्मन सेना को उलज़ाए रखा जिसकी वज़ा से शिवाजी सकुषल विशालगर पहुँच गए इस लड़ाई में बाजी प्रभू देश पांडे को अपने प्राणों से भात धोना पड़ा उनको महराष्ट के इतहास में एक महान योद्धा माना जाता है इसके बाद बीजापुर की बड़ी बेगम ने औरंगजेब से शिवाजी को पकड़ने के लिए विंती करी उसने अपने मामा शाहिस्ता खान को एक लाख पचास हजार सैनिकों के साथ शिवाजी से युद्ध करने ने जा शिवाजी के नवास्थान लाल महल पे अपना बसेरा डाल दिया शिवाजी ने चालाकी से अपने 400 सिपाइयों के साथ शादी के बरातियों के फेश में पूने में प्रवेश कर लिया रात की समय उन्होंने सीधे शिवाजी से खान के ऊपर खतरनाक हमला बोला खान ने खाकी से कूद कर अपनी जान बचा ली पर शिवाजी की तलवार की वाज से अपनी तीन उंगलिया गमा बैठा उंगली तो गई और इज़त भी फिर शिवाजी ने सन 1664 में मुगल व्यफसाई केंद्र सूरत पर आक्रमण करके उसको तहस नहस कर डाला और अंसेब आग बबूला होकर साथ वर्षे राजपूत सेना नायक मिर्जा राजा जैसिंग को अपने डेर लाक सैनिकों के साथ शिवाजी से लड़ने के लिए बेज इस युद्ध में शिवाजी की हार हुई और उन्हें अपने 23 किले और 4 लाक की मुद्रा हरजाने के रूप में देनी पड़ी उन्हें अपने 9 वर्ष के पुत्र संभाजी के साथ आगरा जाना पड़ा शिवाजी को नियंद्रित रखने के लिए पहले ये तैह हुआ कि उन जंगजेब नहीं जानता था कि ये गल्ती बहुत महंगी पड़ेगी शिवाजी ने बिमारी का बहाना बनाया और अपने स्वास्त को ठीक करने के आशिरवात के लिए साधू संतों और फकीरों को रोजाना मिठाई और उपहार भेजने की इच्छा जाताई एक दिन वो खुद श्रमिक के भेश में सामान के डब्बे में संभाजी को छुपा कर बाहर निकलाए वो मतुरा, काशी, गया, पूरी के बाद गोलकूंडा और बीजापुर होते हुए राएगड पहुँच गए 1670 तक शिवाजी ने कई लड़ाईयां लड़ते हुए चार महीनों के भीतर अपने राज का बड़ा हिस्सा मुगलों से स्वतंत्र करा लिया सन 1671 से 1674 तक औरंगजेब ने भर्सक प्रयास किया शिवाजी को अपने अधीन करने का लेकिन वो बुरी तरह से असफल हुआ उसने अपने उत्तम योधाओं जैसे दाउद खान और मोहबबत खान को शिवाजी से लड़ने भेजा लेकिन सब को मूह की खानी पड़ी इसके साथ ही सन 1672 में अली आदिल शाह की मृत्ति हो गई और बीजापूर सल्तनत की स्थिती में चला गया आखिर वो दिन आया जब गगा भट ने 6 जून 1664 को पूरे उत्सवनुमा वातावरण में हिंदू परमपराओं के साथ शिवाजी का राज्य भिशेक किया वो मराठा के राजा बने और कई सदियों के अंतराल के बाद हिंदू रीतियों, तिलक, जनेव और वेदों के उच्चारण के बीच किसी राजा का राज्या भिशेक संपन्न हुआ शिवाजी की महानता सिर्फ उनकी बहादुरी और युद्ध कौशल में ही नहीं थी वो एक योग ये प्रशासक भी थे उन्होंने धर्म के आधार पर कभी किसी के साथ पक्षपात नहीं किया उनके कई अधिकारी यहां तक कि उनके व्यक्तिगत अंगरक्षकों में कुछ मुसल्मान भी थे उन्होंने कभी किसी भी नारी का निरादर नहीं किया यहां तकी युद्ध में हारे हुए दुश्मनों की स्त्रियों को भी सम्मान सहित वापस भेज देते थे। गुरिल्ला युद्ध, किलों का उप्योग और नवसेना का निर्मार भारत में पहली बार शिवाजी नहीं करा। उन्होंने चार किलों तथा दो हजार सैनिकों से शुरुवात की थी और उनकी मृत्यू के समय तक ये गिंती 300 किलो एवं एक लाख सैनिकों की हो गई थी। मार्च 1680 में शिवाजी का स्वास्थ खराब हो गया। तेज बुखार और पेचिस के चलते 5 अपरेल 1680 को 52 साल की छोटी सी उम्र में इनका स्वर्गवास हो गया। और अंगजेब ने सोचा कि शिवाजी की मृत्यू के बाद मराठा राज्य खत्म हो जाएगा। लिकिन ऐसा हुआ नहीं। पहले उनके पुत्र सामभाजी ने और उसके बाद छत्रपती राजा राम ने मराठा शासन की बागडोर समभाली। और अंगजेब को करीब 25 सालों तक मराठाओं के साथ युद्ध लड़ना पड़ा, जिसकी वजह से वो अपनी मृत्यू के समय तक पूरी तरह से बरबाद हो चुका था। शिवाजी ने जो मराठा राज की नीव रखी, वो आगे चल कर करनाटक से लेकर एटाउक पाकिस्तान तक फैल गई। शिवाजी जैसे मनुश्य कभी मरते नहीं, लेकिन लोगों के हिरते में अपने महानकारियों, साहस और बलेदानों की वजह से हमेशा अमर रहते हैं।